नमस्कार, मैं विष्णु शर्मा आप सभी का आपके ही अपने चैनल VISHNU A.T.P में हार्दिक स्वागत करता हूं। एग्जाम बहुत नज़दीक है और आप सभी ने स्टार्ट कर दी होगी तैयारी, इंग्लिश प्रिपरेशन जो एग्जाम होने वाली उसकी तैयारी आपने स्टार्ट कर दी होगी। तो यहाँ पे आपको पता है कि इंग्लिश में जब भी क्वेश्चंस आते हैं वहाँ पे आपको antonyms जरूर मिलने वाले हैं, जिसे हम विरुद्धार्थी कहते हैं, विलोम शब्द कहते हैं, उल्टा जिसे कहें तो रात का उल्टा दिन है ना, खट्टा का उल्टा मीठा, ऐसे हम ऑपोजिट वर्ड जिसे कहते हैं उसे ही antonyms कहा जाता है इंग्लिश में। तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट antonyms लाया हूँ, चाहे आप किसी भी क्लास में रहे, सिक्स हो, सेवन्थ हो, एट, नाइन्थ एंड बोर्ड में हो, सभी आपके लिए यूजफुल होने वाले इंपॉर्टेंट antonyms यहाँ पे मिलेंगे आपको हिंदी मीनिंग के साथ। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला वर्ड है अवेक। अवेक यानी होता है जागना, जगा हुआ। उसी का ऑपोजिट होता है antonym होता है अस्लीप, यानी कि सोया हुआ। बिटर यानी होता है कड़वा, और बिटर का ऑपोजिट होता है स्वीट, मीठा, कड़वा का उल्टा मीठा। जायंट, जायंट यानी होता है विशाल, बहुत बड़ा को जायंट कहते हैं। उसी का ऑपोजिट होता है टाइनी, टाइनी यानी छोटा, ये हमेशा आता है। सेन यानी होता है समझदार, और इंसेन यानी पागल, ना समझ, ऐसे बोल सकते हैं। लेजी यानी आलसी, और यहाँ पे होता है डेलिजेंट। डेलिजेंट यानी क्या होता है? डेलिजेंट यानी मेहनती, आलसी का उल्टा मेहनती, डेलिजेंट। फिर देखिए एंशिएंट है ना, यहाँ पे आपको दिख रहा है एंशिएंट, इसे हम एंशिएंट ऐसे पढ़ते हैं, प्राचीन, बहुत पुरानों को एंशिएंट कहते हैं। और मॉडर्न यानी होता है आधुनिक, बोलते हैं ना आधुनिक जमाने का मॉडर्न व्यक्ति है, ये होता है मॉडर्न। फॉरगिव, फॉरगिव यानी होता है क्षमा करना, किसी को माफ कर देना। ब्लेम यानी किसी पर दोष लगाना, ब्लेम करना। पोलाइट, विनम्र होना, बहुत ही सज्जनता से बात करते हैं, पोलाइटली उसे पोलाइट कहते हैं। उसी का होता है रूड, अशिष्ट, है ना, पोलाइटली बात करना, बहुत अच्छी विनम्रता से। रूड बात करना मतलब बहुत रूड बात करता है, तो पोलाइट का ऑपोजिट रूड होता है। अलाइव यानी जीवित, है ना, और डेड यानी मृत, मरा हुआ, जिंदा। डॉन, इसे हम डॉन पढ़ते हैं, डॉन यानी सवेरा, भोर का समय होता है ना, सवेरा सूरज जैसे निकलता है उस समय को डॉन कहते हैं। और डस्क यानी होता है संध्या, शाम के समय को संध्या कहते हैं। डॉन, डस्क, डी डी से याद रखेंगे। हेवन यानी होता है स्वर्ग, और हेल यानी नर्क। जूनियर, कनिष्ठ जो छोटा है वो जूनियर, सीनियर वरिष्ठ जो बड़ा है, है ना, काम में किसी भी पोस्ट में। एडमिट यानी होता है स्वीकार करना, और डिनाई यानी मना कर देना। उसी प्रकार से लीगल यानी कानूनी, और इलीगल यानी होता है गैर कानूनी, तो लीगल का ऑपोजिट इलीगल। सिमिलर यानी समान, एक जैसा को सिमिलर कहते हैं, और डिफरेंट यानी भिन्न, अलग अलग, तो सिमिलर का ऑपोजिट होता है डिफरेंट। फिर देखते हैं मेल्ट यानी होता है पिघलना, और फ्रीज यानी जमना, तो जमने का उल्टा मेल्ट, मेल्ट का फ्रीज, इसका ऑपोजिट ये, इसका ऑपोजिट ये, इधर उधर एक ही मतलब है। गुड यानी अच्छा, तो बैड यानी बुरा।
बेस्ट यानी सबसे अच्छा, वर्स्ट यानी सबसे खराब। देखिए यहाँ पे केवल गुड और बैड, अच्छा बुरा दिया हुआ था, लेकिन बेस्ट यानी सबसे अच्छा, वर्स्ट यानी सबसे बुरा, सबसे खराब। तो बेस्ट का वर्स्ट होगा, ठीक है, बेस्ट का बैड नहीं होगा। नॉइजी यानी होता है शोर, है ना, हल्ला वाला। क्वाइट यानी शांत, ओल्ड यानी पुराना और न्यू यानी नया। तो देखिए ये सब आते ही रहता है। और अगला देखते हैं कौन कौन से इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट आपको मिलने वाला है। रेगुलर यानी जो नियमित हो हमेशा, और इरेगुलर यानी अनियमित। सेटिस्फाइड संतुष्ट, और डिससेटिस्फाइड यानी होता है असंतुष्ट। हैवी, हैवी यानी भारी, लाइट यानी हल्का, बहुत सारे लाइट यानी उजाला सोर्स है, लाइट यानी हल्का वजन होता है। फिर देखिए क्रिएट यानी बनाना और डिस्ट्रॉय यानी होता है नष्ट करना। फिर देखिए एक्सहेल, एक्सहेल यानी होता है सांस छोड़ना, है ना, एक्सहेल करना, और इनहेल यानी क्या होता है, सांस लेना, एक्सहेल इनहेल। फिर एक्सटीरियर, एक्सटीरियर यानी बाहरी और इंटीरियर यानी आंतरिक। घर में होता है ना एक्सटीरियर डिजाइन, इंटीरियर डिजाइन, वो होता है बाहरी और आंतरिक। मेजर यानी होता है बालिक और माइनर यानी होता है नाबालिग, वही 18 साल से कम ज्यादा वाला। रिलेवेंट यानी प्रासंगिक, संबंधित, रिलेवेंट। इररिलेवेंट यानी अप्रासंगिक, जो संबंधित ना हो। फॉरवर्ड यानी होता है आगे की ओर और बैकवर्ड यानी होता है पीछे की ओर, फॉरवर्ड बैकवर्ड। डाउनवर्ड्स यानी होता है नीचे की ओर और अपवर्ड्स यानी होता है ऊपर की ओर, तो नीचे ऊपर। ओल्ड यानी वृद्ध, बूढ़ा, और यंग यानी होता है युवा। वैसे ओल्ड यानी पुराना भी होता है, न्यू यानी नया भी होता है, तो ओल्ड का न्यू भी बोल सकते हो, लेकिन क्योंकि यहाँ पे बूढ़ा है तो यंग जवान होगा, युवा। एक्सेप्ट यानी होता है स्वीकार करना, रिफ्यूज यानी इनकार कर देना। पास सफल होना, फेल विफल होना, उत्तीर्ण अनुत्तीर्ण जैसे बोलते हैं। पेशेंट, पेशेंट यानी होता है धैर्यवान होना, और इम्पेशेंट यानी होता है अधीर, जिसमें धैर्य ना हो। प्लूरल यानी बहुवचन, सिंगुलर यानी एकवचन। पॉसिबल यानी संभव, इम्पॉसिबल यानी असंभव, इम्पॉसिबल है बोलते हैं ना। प्राइवेट यानी निजी और पब्लिक यानी सार्वजनिक, तो पब्लिक का ऑपोजिट होता है प्राइवेट, प्राइवेट का पब्लिक, है ना। पुश यानी धक्का देना और पुल यानी खींचना। आपने दरवाजे पे देखा होगा पुश पुल ऐसे, या ट्रेन भी पुश पुल आती है वही। रिच यानी होता है धनी, धनवान, पैसे वाला। पुअर यानी गरीब। राइट यानी दायां, लेफ्ट यानी बायां, ठीक है। इसके बाद देखते हैं और इंपॉर्टेंट। और राइट का एक और होता है, राइट यानी सही, है ना, तुम राइट हो, सही हो, और रॉन्ग यानी गलत, डब्ल्यू साइलेंट होता है, रॉन्ग लिखते हैं लेकिन डब्ल्यू को लिखना जरूरी है, राइट रॉन्ग। रिस्की यानी जोखिम भरा, खतरा भरा, और सेफ यानी सुरक्षित, है ना। अबोव, अबोव यानी होता है ऊपर और बिलो यानी होता है नीचे।
सैड, सैड यानी दुखी, हैप्पी यानी खुश, सिंपल यानी सरल और हार्ड यानी कठिन। बैचलर, बैचलर यानी होता है अविवाहित, जिसकी शादी नहीं हो, ना, नहीं हुआ हो। मैरिड यानी विवाहित, जिसका शादी हो गया हो। एबल यानी समर्थ, किसी कार्य को करने योग्य। अनेबल यानी असमर्थ। एब्सेंट यानी होता है अनुपस्थित, गैर हाजिर। प्रेजेंट यानी उपस्थित, जिसे हम हाजिर कहते हैं। एग्री यानी होता है सहमत होना और डिसअग्री यानी होता है असहमत होना। अग्री डिसअग्री ऐसे बोलते हैं। अलोन यानी अकेला, टुगेदर यानी साथ साथ, एक साथ से टुगेदर कहते हैं। आंसर यानी जवाब, क्वेश्चन यानी सवाल, question answer, answer question. Small यानी छोटा, बिग यानी बड़ा, ये भी इजी था। इंपोर्ट यानी आयात करना, बाहर से कोई सामान को मंगाना। एक्सपोर्ट यानी निर्यात करना, यहाँ से किसी सामान को भेजना। अटैक यानी हमला करना, डिफेंड यानी बचाना, तो हमला का ऑपोजिट होता है बचाना किसी को। सेलर यानी विक्रेता, बेचने वाला। बायर यानी क्रेता, खरीदने वाला। बिफोर यानी पहले और आफ्टर यानी बाद में। ऑलवेज यानी हमेशा, नेवर यानी कभी नहीं। बिगिन यानी होता है शुरू करना और एंड, एंड करना यानी होता है समाप्त करना, तो एंड ऐसे बोलते हैं। निगेटिव यानी होता है नकारात्मक और पॉजिटिव यानी सकारात्मक। बिहाइंड यानी पीछे, इन फ्रंट ऑफ यानी किसी के सामने। चलिए और देखते हैं कौन कौन से इंपॉर्टेंट वर्ड है, बहुत ही काम के हैं, इसी में से आपको ज्यादातर मिलेंगे। आंसर का क्वेश्चन, जैसे क्वेश्चन का आंसर था वैसे आ, ठीक है। उसके बाद देखते हैं स्मॉल यानी छोटा, बिग यानी बड़ा, सेफ यानी सुरक्षित, अनसेफ यानी असुरक्षित। असेंड, असेंड यानी होता है बढ़ना और डिसेंड यानी होता है घटना। केयरफुल सावधान, केयरलेस लापरवाह असावधान। कंफर्ट यानी होता है आराम, डिस्कम्फर्ट यानी बेचैनी। कॉस्टली यानी महँगा और चीप यानी होता है सस्ता, बहुत ही चीप दाम में मिलता है सस्ता। चीयरफुल यानी हंसमुख और सैड यानी उदास। उसके बाद देखिए इंटरेस्टिंग यानी दिलचस्प और बोरिंग यानी उबाऊ। मूवी इंटरेस्टिंग है, अरे वाह दिलचस्प है, मूवी तो बोरिंग है, उबाऊ है। कंप्लीट यानी होता है पूरा, इनकम्प्लीट यानी अधूरा। ब्लैक मीन्स काला, व्हाइट मीन्स सफेद। क्लीन यानी साफ, डर्टी यानी गंदा, ऑपोजिट है ना। क्लेवर यानी चालाक, उसका ऑपोजिट होता है स्टूपिड यानी बेवकूफ। कोल्ड मीन्स ठंडा, हॉट मीन्स गर्म, तो कोल्ड का हॉट। ड्राई मीन्स सूखा, तो वेट यानी भीगा हुआ या फिर गीला। एंटर यानी होता है प्रवेश करना, एग्जिट यानी होता है बाहर निकलना। टॉल यानी लंबा, शॉर्ट यानी छोटा। फास्ट मीन्स तेज, स्लो यानी धीमा। फर्स्ट यानी पहले, लास्ट यानी आखिरी। मैच्योर परिपक्व, इमैच्योर यानी होता है अपरिपक्व। मैक्सिमम, मैक्सिमम यानी सबसे ज्यादा, मैक्स। मिनिमम यानी सबसे कम। लॉन्ग यानी लंबा, शॉर्ट यानी छोटा।
गिव यानी देना और टेक यानी लेना, तो गिव टेक। हेल्दी यानी होता है स्वस्थ और सिक या फिर इल को हम बीमार कहते हैं। विन यानी जीत और डिफीट यानी होता है हार। इंक्रीज यानी बढ़ना, डिक्रीज यानी घटना। इनसाइड यानी अंदर, आउटसाइड यानी बाहर, इनका ऑपोजिट आउट। लाइक यानी पसंद करना, डिसलाइक यानी नापसंद करना। लॉक यानी बंद करना, अनलॉक यानी खोलना। लव मीन्स प्यार करना, हेट यानी नफरत करना, लव हेट। बाइंड यानी होता है बांधना, रिलीज यानी रिहा करना, खोलना। और बेनेवलेंट मतलब होता है भलाई करना और मेलोवेंट मतलब क्या होता है, मेलोवेंट मतलब होता है द्रोही। ब्यूटी सुंदर और अगलीनेस यानी भद्दापन। बेटी यानी होता है बावला और सेन यानी समझदार। बेली यानी होता है झुठलाना और जस्टिफाई यानी उचित या फिर सिद्ध करना। इसे हम बिलाए ऐसे पढ़ेंगे, बिलाए है ना, मैंने शायद बेली पढ़े बिलाए, क्योंकि एल आई ई है ना तो बिलाए ऐसे हो जाएगा। और बैरन यानी बंजर, जहाँ पे खेती की साइन ना हो। और फर्टिल यानी होता है उपजाऊ, फर्टिलाइजेशन इसी से बना हुआ है, ठीक है। बिफॉग्ड, बिफॉग्ड यानी होता है अंधेरा। और क्लियर हेडेड, क्लियर हेडेड मतलब क्या होता है, क्लियर हेडेड यानी समझदार। बेस यानी आधार, समिट यानी शिखर, बॉटम यानी तल, टॉप यानी ऊपर, बिगिनिंग यानी शुरुआत, एंड यानी होता है समाप्त। और उसके बाद ये लास्ट पेज है। अपीयर यानी दिखाई देना, डिसअपियर यानी गायब होना, अप्रूव मंजूरी देना, डिसअप्रूव यानी अस्वीकार कर देना, गैर मंजूर ना करना, एडवांटेज यानी लाभ, डिसएडवांटेज यानी होता है हानि, नुकसान भी बोल सकते हैं। अफेक्टेड लग जाना, अनअफेक्टेड अप्रभावित, प्रभावित अप्रभावित, ठीक है। बैलेंस यानी संतुलन, इम्बैलेंस यानी असंतुलन, बिजी यानी व्यस्त होना, लेजी यानी आलसी, ब्रिंग यानी उज्जवल, डार्क यानी अंधेरा, अंधेरा तो उजाला अंधेरा, बाइंड यानी बांधना, रिलीज यानी खोलना। तो ये तो हमने अभी देखा था, है ना, इस यहाँ तक। फिनिट यानी सीमित, इनफिनिट यानी अनंत असीमित, फर्म यानी दृढ़ मजबूत, इनफर्म यानी कमजोर, फैमिलियर यानी परिचित, अनफैमिलियर यानी अनजान, फेवर यानी एहसान करना, डिसफेवर यानी अनादर करना, ग्लोरी यानी महिमा शोभा, शेम यानी शर्म, जेंटल यानी सज्जन और रूड यानी अशिष्ट रूखा, जनरल यानी सामान्य, पर्टिकुलर यानी विशेष, जनरोसिटी यानी होता है उदारता और स्टिंगसिटी सॉरी स्टिंगनेस है ना, स्टिंगनेस यानी होता है लोभ, तो जनरोसिटी का यहाँ पे हो गया स्टिंगनेस। ग्लूमी यानी उदास और ब्राइट यानी चमकदार।
और गॉर्जियस मतलब होता है भव्य और सिंपल यानी सरल। तो भाई ये थी बहुत ही इजी और इम्पॉर्टेंट वर्ड्स जिसके आपको antonyms हमेशा आते ही हैं, इसमें से कुछ ना कुछ, और आपको बहुत सारे मार्क्स भी दे के जाते हैं। तो इसका पीडीएफ भी आपको प्रोवाइड कर दूंगा टेलीग्राम में, VISHNU A.T.P में जाएंगे, वहाँ पे सर्च कर लीजिए और फॉलो कर लीजिए। वहाँ पे इसका पीडीएफ, बहुत सारी स्टोरी का पीडीएफ, ग्रामर के पीडीएफ सब वहाँ पे फ्री में प्रोवाइड करता हूँ, तो प्लीज़ वहाँ पर फॉलो कर लेंगे। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, आपका दिन शुभ रहे। अभी एग्जाम चलने वाले, उससे रिलेटेड बहुत सारी तैयारी करवा रहा हूँ, तो आप लोग यदि नए हैं तो प्लीज़ ज्वाइन कर लेंगे। अभी एग्जाम से रिलेटेड भी यहाँ पे बहुत सारी क्लास भी रेगुलर लेने वाला हूँ। आप सभी का एक बार फिर बहुत बहुत धन्यवाद, आपका दिन शुभ रहे।